नमस्कार, rajesh sir classes में आपका स्वागत है। आपके सामने है यूपी बोर्ड कक्षा 10 चित्रकला का पेपर 2023 का। इस वीडियो में मैं इस पेपर का हल बताऊंगा, तो देखिए पेपर का पहला पेज, अनुक्रमांक, यहाँ रोल नंबर लिखना होता है, यहाँ नाम, यह संकेतांक जिसे आपको अपनी कॉपी में लिखना पड़ता है। 2023 चित्रकला, समय 3 घंटे 15 मिनट, पूर्णांक 70। प्रारंभ के 15 मिनट परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित है। सामान्य निर्देश, यही बात अंग्रेजी में लिखी गई है। मुख्य पृष्ठ, कवर पेज तथा इसमें रखे। प्रत्येक उत्तर पत्र के दाहिने कोने पर अपना अनुक्रमांक अंकों तथा शब्दों में साफ साफ लिखे तथा केंद्र व्यवस्थापक के हस्ताक्षर युक्त मुहर प्रत्येक प्रपत्र पर लगवाएं और उन पर कक्ष निरीक्षक से भी हस्ताक्षर करवाएं। यानी जो कवर पेज होगा उस पर तो रोल नंबर लिखना ही है, अंदर जो चित्र बनाने के लिए रहता है उस पर भी आपको रोल नंबर शब्दों में अंकों में लिखना है। इसके 3 भाग हैं, प्रश्न पत्र के क, ख और ग, तीनों खंडों में विभक्त है। तीनों खंडों को हल करना अनिवार्य है, कंपलसरी है। खंड क में आलेखन कला तथा प्राविधिक कला के प्रत्येक के 20 बहुविकल्पी प्रश्न हैं, जिनमें से किसी एक के 20 बहुविकल्पी प्रश्नों के उत्तर ओ एम आर उत्तर पत्रक पर अंकित कीजिए। यानी आप या तो आलेखन कला के कीजिएगा अथवा प्राविधिक कला का 20 नंबर का, और उसे ओ एम आर शीट पर क्या करना है, अंकित भी कर देना है। O M R, O M R उत्तर पत्रक पर उत्तर अंकित किए जाने के पश्चात उसे काटे नहीं तथा इरेजर, व्हाइटनर आदि का प्रयोग न करें। खंड ख में, खंड ख के प्राकृतिक दृश्य चित्रण अथवा आलेखन अथवा प्राविधिक कला में से केवल एक का चित्रण करना है। खंड ग में स्मृति चित्रण के प्रश्न दिए गए हैं। अब चलते हैं अगले पेज पर, तो देखिए अगले पेज पर क्या है। जनरल इंस्ट्रक्शन, जो बातें सामान्य निर्देश हिंदी में था वही अंग्रेजी में है। अंग्रेजी मीडियम के छात्र इसको देख सकते हैं, स्क्रीनशॉट लेकर के स्क्रीनशॉट लीजिए। हम बढ़ रहे हैं आगे। अब शुरू होता है खंड का पार्ट ए। इस खंड में आलेखन अथवा प्राविधिक कला के प्रत्येक के 20 बहुविकल्पी प्रश्न हैं, जिनमें से किसी एक के 20 बहुविकल्पी प्रश्नों के उत्तर देने हैं। यानी 4 उत्तर दे रहेंगे, एक सही होगा जिसको आपको करना है, या तो आलेखन का अथवा प्राविधिक कला का। आपके द्वारा आलेखन अथवा प्राविधिक कला में से जिस भाग का चयन किया गया उसके उत्तर O M R, O M R उत्तर पत्रक पर अंकित करें, यानी ओ एम आर शीट पर अंकित करना है। अब शुरू होता है आलेखन डिजाइन। पहला प्रश्न, प्रत्येक बहुविकल्पी प्रश्न के 4 विकल्प हैं, इनमें से सही उत्तर चुनिए और सही क्रम में अपने ओ एम आर उत्तर पत्रक पर अंकित करें। 1 नंबर का एक प्रश्न है, इंद्रधनुष में कितने रंग होते हैं? इंद्रधनुष में 7 रंग होते हैं। सी विकल्प सही है, सी विकल्प सही है। अब चल रहे हैं अगले पेज पर, तो देखिए अगला पेज 3, दूसरा प्रश्न, दूसरा प्रश्न, नीला रंग नेत्र पर कौन सा प्रभाव डालता है? नीला रंग नेत्र पर कौन सा प्रभाव डालता है? ठंडा, सामान्य, गर्म, इसमें से कोई नहीं। ठंडा प्रभाव डालता है। निम्न में से कौन सा प्राथमिक रंग है? निम्न में से कौन सा प्राथमिक रंग है? हरा, लाल, नारंगी, बैंगनी। लाल प्राथमिक रंग है। किस नंबर की पेंसिल से खींची गई रेखा गहरी होती? किस नंबर की पेंसिल से खींची गई रेखा गहरी होती है? तो टू बी, सी विकल्प सही है, सी विकल्प सही है। लाल नीला, लाल नीला रंग मिलाने से कौन सा रंग बनता है? लाल और नीला रंग मिलाने से नारंगी, बैंगनी, भूरा, हरा, बैंगनी रंग बनता। लाल और नीला मिलाएंगे तो बैंगनी रंग बनता है। सही विकल्प बी है पांचवा का। छठवां प्रश्न, ओस्टवाल्ड कलर चार्ट में कितने रंग होते हैं? तो ओस्टवाल्ड चक्र में कुल आठ, पहला विकल्प ही सही है। समांतर रेखा किसे कहते हैं? सातवां प्रश्न है, समांतर रेखा किसे कहते हैं? दो सीधी रेखाओं के आपस में न मिले, दो सीधी रेखाएं आपस में मिल जाएं, टेढ़ी मेढ़ी रेखा, सीधी रेखा। समांतर रेखा किसे कहते हैं? दो सीधी रेखा आपस में न मिले, समांतर रेखा है इसी कहते हैं। मान लीजिए एक रेखा ये मिले ना आपस में, तो ये क्या कहलाती है? समांतर, पैरेलल लाइंस कहलाती है। तो ए विकल्प सही है। सबसे महीन, सबसे महीन ब्रश निम्न में से कौन सा है? नंबर एक, नंबर एक सबसे महीन ब्रश कौन सा है? नंबर एक, यानी बी विकल्प सही है। अब चल रहे हैं अगले पेज पर, तो देखिए अगले पेज पर अगला प्रश्न, नवा प्रश्न, निम्न किन दो रंगों के मिश्रण से हरा रंग बनता है? किन दो रंगों के मिश्रण से हरा रंग बनता है? तो लाल तथा पीला, पीला तथा नीला। तो सही विकल्प है बी ही है। पीला तथा नीला मिलाएंगे तो हरा रंग बनता है, बी विकल्प सही है। रेखा किसे कहते हैं? रेखा किसे कहते हैं? अगला प्रश्न, रेखा किसे कहते हैं? ओ तो चार विकल्प है। दो बिंदुओं के बीच की दूरी, दो बिंदुओं के बीच की दूरी। तटस्थ रंग कौन सा है? Which is the neutral colour? तटस्थ रंग कौन सा? काला, सफेद, ए विकल्प सही है। ग्यारह का ए सही है। बिना ब्रश की सहायता से कौन सा रंग लगाया जाता है? बिना ब्रश की सहायता से कौन सा रंग लगाया जाता है? तो बिना ब्रश की सहायता से पेस्टल रंग लगाया जाता है। कौन सा रंग? पेस्टल रंग लगाया जाता है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा अधिक मोटा ब्रश है? तो सबसे मोटा ब्रश छः नंबर का होता है, ये विकल्प सही है। चौदह, सूर्योदय के समय क्षितिज का रंग लगता है। सूर्योदय के समय क्षितिज का रंग लगता है, लाल लगता है। ठीक है, अब चलते हैं अगले प्रश्न पर। तो देखिए अगला प्रश्न आपके सामने आ गया और ये है पंद्रहवां प्रश्न।
कौन सा आकार आलेखन के लिए उपयुक्त नहीं है? वर्ग, त्रिभुज, वृत्त, कोण। कोण नहीं। विकल्प डी क्या है? सही है विकल्प। ये कोण इस प्रकार का होता है, इसमें आलेखन नहीं बना सकते हैं। निम्न निम्न में से कौन सा रंग गर्म है? लाल रंग गर्म है। बी विकल्प सही है सोलह का। सत्रह, निम्न में से किस प्रकार की पेंसिल से खींची गई रेखा हल्की होती है? निम्न में से किस प्रकार की पेंसिल से खींची गई रेखा हल्की होती है? तो H B H two H यानी सी विकल्प सही है। अट्ठारह, द्वितीयक रंग कितने? द्वितीयक रंग द्वितीयक रंग तीन होते हैं, हरा, बैंगनी और नारंगी। द्वितीयक रंग होते हैं, तीन होते हैं। रंग रंग माध्यम में सधिक, रंग माध्यम में अधिक पारदर्शी रंग कौन सा होता है? रंग माध्यम में अधिक पारदर्शी रंग कौन सा होता है? तो आयल रंग होता है। डी विकल्प सही है। काले रंग का विरोधी रंग कौन सा? तो सफ़ेद होता है। तो ये हुए, ये करना है, ये आलेखन कला हुए। अब चल रहे हैं प्राविधिक बताने। तो देखिए प्राविधिक पर क्या, कैसे कैसे प्रश्न आए हैं। प्राविधिक कला, या तो आलेखन कल, कला करना था या प्राविधिक। तो देखिए अब प्राविधिक के उत्तर, वर्ग का प्रत्येक कोण होता है बी विकल्प से नब्बे डिग्री। एक वर्ग का आंतरिक कोण का योग, एक वर्ग के आंतरिक कोणों का योग 360, बी विकल्प ही सही है। एक वर्ग के आंतरिक कोणों का विकल्प बी सही है। एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं? एक मीटर में 100 सेंटीमीटर होते हैं। आसान प्रश्न है। वृत्त का आकार कैसा होता है? तो वृत्त का आकार बी विकल्प से इस प्रकार का होता है, बी विकल्प सही है। समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक कोण 60 डिग्री का, समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक कोण 60 डिग्री का होता है। निम्न में से कौन सा सरल कोण है? 180 डिग्री सरल कोण होता है। अब चलते हैं अगले प्रश्न पर। तो देखिए सातवां प्रश्न आया आपके सामने। निम्न में कौन सा युग्म संपूरक कोण होता है? जिन दोनों दो कोणों का योग 90 डिग्री होता है उसे संपूरक। ये देखिए इनका योग 70 होगा, इनका योग कितना हो जाएगा भाई? 115। और ये देखिए सी विकल्प से इन दोनों का योग 90, तो युग्म संपूरक कोण होते हैं। सातवें प्रश्न में जो संपूरक लिखा गया है ये वास्तव में 180 डिग्री होता है, लेकिन अंग्रेजी में सही है। अंग्रेजी में कम्प्लीमेंट्री एंगल्स, तो इसका अर्थ होता है पूरक, तो थोड़ा मिसप्रिंट है लेकिन सही विकल्प सी ही है। और अगला प्रश्न है निम्न निम्न में कौन सा आकार पंचभुजाकार है? तो सी विकल्प सही है क्योंकि पांच भुजाएं इसमें है। दो बिंदुओं को मिलाने वाली, दो बिंदुओं को मिलाने वाली कितनी रेखाएं खींची जा सकती हैं? तो एक रेखा खींची जा सकती है। एक बिंदु मान लीजिए यहाँ, एक बिंदु यहाँ, तो यहाँ से केवल हम एक रेखा ही खींच सकते हैं दो बिंदु से।
निम्न में से अधिक कोण कौन सा है? तो पहला ही सही है, नब्बे से बड़ा लेकिन 180 डिग्री से कम। अगला है एक मीटर में कितने डेसीमीटर होते हैं? तो एक मीटर में दस डेसीमीटर होते हैं। कितने डेसीमीटर होते हैं? दस। किसी त्रिभुज के अंतःकोणों का योग, किसी त्रिभुज के अंतःकोणों का योग चार विकल्प दिया गया है, एक ही विकल्प से, एक समकोण, दो समकोण, तीन समकोण, इसमें से कोई नहीं, तो दो समकोण सही विकल्प है। अब चलते हैं अगले प्रश्न पर। तो देखिए अगला प्रश्न आ रहा है आपके सामने जल्दी ही। तेरहवां प्रश्न, एक डेसीमीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं? दस, चालीस, बीस, पचास। सही पहला ही दस सेंटीमीटर। एक वर्ग की चारों भुजाओं का गुण, सभी भुजाएं बराबर, सभी भुजाएं असमान, आमने सामने बराबर, लेकिन सभी भुजाएं बराबर। वर्ग की चारों भुजाएं क्या होती हैं? बराबर होती हैं। ए विकल्प ही सही है। किसी समबाहु त्रिभुज के लिए कौन सा गुण नहीं लागू होगा? किसी समबाहु त्रिभुज के लिए कौन सा गुण नहीं लागू होगा? त्रिभुज के अंतःकोण बराबर होते हैं, भाई बराबर होते हैं, सभी साठ डिग्री के होते हैं। त्रिभुज के तीनों भुजाएं बराबर होती हैं, सही है, समबाहु त्रिभुज है ना, त्रिभुज का प्रत्येक बहिष्कोण 120 डिग्री का होता है, ये भी सही है। नहीं लागू होगा ये, त्रिभुज का प्रत्येक बहिष्कोण 110 डिग्री का हो, ये गलत है, तो यही विकल्प ही है सही, डी। कौन सी पेंसिल से खींची गई रेखा समान होती? एच बी। कौन सी पेंसिल से खींची गई रेखा समान होती? एच बी पेंसिल से खींची गई रेखा सामान्य होती है। अब अगला प्रश्न है सत्रह, समबाहु त्रिभुज कौन सा है? भाई समबाहु त्रिभुज देखें, तीनों भुजाएं बराबर, समबाहु त्रिभुज ए विकल्प सही है। अट्ठारह, सबसे गाढ़ी पेंसिल कौन सी है? तो भाई बी ब्लैक, इसका मतलब सिक्स बी। अब चलते हैं अगले प्रश्न पर। तो देखिए अगला प्रश्न आ रहा है आपके सामने और उसका इंतज़ार जल्दी जल्दी कर रहे हैं आप, तो आ गया। उन्नीसवां प्रश्न, एक डेसीमीटर में कितने, एक डेसीमीटर में कितने मिलीमीटर होते हैं? तो भाई इसमें चार विकल्प दिए गए हैं, चार विकल्प, लेकिन पहला विकल्प ही सही है, सौ मिलीमीटर होते हैं। अगला प्रश्न है, एक किलोमीटर में कितने डेसीमीटर होते हैं? तो एक किलोमीटर में चार विकल्प है, बी ही सही है, दस हजार डेसीमीटर होते हैं। अब ये तो हुआ प्राविधिक के ऑब्जेक्टिव बहुविकल्पी प्रश्न। अब चल रहे हैं खंड ब, जो कि तीस नंबर का है, और इसमें से आपको एक करना है। प्राकृतिक दृश्य चित्रण कीजिए।
तो या तो फिर आलेखन या तो प्राविधिक। तो आप देख सकते हैं इस खंड में प्राकृतिक दृश्य चित्रण अथवा आलेखन अथवा प्राविधिक कला में से केवल एक का ही चित्रण करना है, एक का ही चित्रण करना, चाहे प्राकृतिक दृश्य चित्रण कीजिए, आलेखन कीजिए, प्राविधिक कला कीजिए। तो देखिए प्राकृतिक दृश्य चित्रण में क्या दिया है, तीस नंबर का है, बीस नंबर वो हो गया, तीस से पचास, बीस नंबर का स्मृति चित्रण। अपने उत्तर पत्रक पर सामान्य हाशिया छोड़ते हुए बी बाईस सेमी गुणे अठारह सेमी के आयत में प्रातःकालीन ग्रामीण दृश्य चित्रण कीजिए, जिस, जिसमें छोटे बड़े पेड़, आकाश में उड़ते पंछी और उषाकालीन सूर्योदय दर्शाए। चित्र में जल रंगों अथवा पेस्टल रंगों का प्रयोग कीजिए। जल रंग हेतु वाट्समैन पेपर और पेस्टल रंग हेतु पेस्टल पेपर का प्रयोग करें। चित्रांकन करते समय वाट्स, वाटमैन का मतलब मोटा पेपर, बातों का ध्यान रखिए। चित्रांकन करते समय समय निम्न बातों का ध्यान रखिए, उसी अनुपात में नंबर मिलेंगे। सही अनुपात यानी जो चित्र बने उनका सही अनुपात होना चाहिए, परिप्रेक्ष्य होना चाहिए, जहाँ परिप्रेक्ष्य संयोजन कॉम्बिनेशन सही होना चाहिए पाँच नंबर। सुसंगत रंगों का जो रंग चाहिए वही प्रयोग करेंगे तो दस नंबर। आकर्षण को सामान्य प्रभाव पाँच नंबर। और यही बात यहाँ पर किसमें लिख दी गई है, अंग्रेजी में। या तो ये करना है या तो फिर आलेखन। चलते हैं अगले पेज पर, दिखाते हैं क्या है आलेखन में। आलेखन डिजाइन बीस सेमी व्यास के वृत्त में अल्पना डिजाइन की मौलिक इकाई बनाइए जो दीपावली पर हेतु उपयुक्त हो। आलेखन किसी भारतीय फूल पत्ती एवं कलियों पर आधारित हो। ट्रेसिंग करना वर्जित है, ट्रेसिंग पेपर का यूज नहीं करना है। किन्हीं तीन जल रंगों का प्रयोग कीजिए, तीन रंगों का जल रंग का प्रयोग करना। आलेखन में निम्नलिखित बातों का ध्यान रखना। इकाई की मौलिकता दस नंबर, लयात्मक रेखांकन, सुसंगत रंगों का चयन एवं प्रयोग दस नंबर, समान प्रवाह एवं आकर्षण पाँच नंबर। यानी बीस सेमी व्यास यानी दस सेमी त्रिज्या के लीजिए, ये त्रिज्या दस सेमी होनी चाहिए। और खींच दीजिए और ये दस दस बीस हो गया, इसी वृत्त में बनाना है। अगला है, यही बात अंग्रेजी में लिखी गई है, या तो आलेखन या तो प्राविधिक, उधर सारी प्राकृतिक दृश्य चित्रण, आलेखन अथवा प्राविधिक, सब कितने नंबर का है, तीस ही नंबर का है भाई। अब प्राविधिक में देखिए क्या क्या करना है। निम्नलिखित पांच प्रश्नों में से किन्हीं तीन प्रश्नों को उत्तर दिए, सभी प्रश्न दस दस नंबर के होंगे। प्रत्येक प्रश्न के अंक समान है। प्रत्येक उत्तर की रचना में निर्दिष्ट रेखाएं, रचनात्मक रेखाएं, अभिष्ट रेखाएं, स्पष्ट रचना की रचनात्मक रेखाओं को मिटाएं न मिटाएं। रफ कार्य श्वेत फुलस्केप पेपर पर कीजिए, इसे भी अपने उत्तर पत्र के साथ संलग्न कर दीजिए।
अब देखिए पहला प्रश्न है, दस नंबर का ही है। एक त्रिभुज क ख ग घ की रचना कीजिए जिसका परिमाप बारह सेमी हो तथा भुजाओं का अनुपात तीन संबंध चार संबंध पाँच हो। ये तो हुआ पहला सी का पहला यानी अ, और दस नंबर का है ब। ये देख सकते हैं ब में भी यही लिखा गया है, दो समान वृत्त की तिर्यक स्पर्श रेखाएं खींचिए जिनकी त्रिज्याएं बराबर तीन सेमी हो, प्रत्येक केंद्रों के बीच की दूरी सात सेमी हो। यानी ये वृत्त खींचना है, तिर्यक क्या है, तिर्यक स्पर्श इस प्रकार से खींचना है, ऐसे नहीं चांदा प्रकार सब लगा करके। अब अगला सौ तीन करना है, ये स्क्रीनशॉट लेकर देख सकते हैं। पांच सेमी भुजा वाले समषट्भुज की रचना कीजिए, तो इसको या तो ये पाँच दिया है और य तक, और इसमें तीन करना याद रखिएगा। और यही बात देखिए अंग्रेजी में लिख दी गई है, यही बात क्या है अंग्रेजी में, ध्यानपूर्वक देख सकते हैं। ये देखिए स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अब चल रहे हैं अंतिम पेज पे, तो देखिए अंतिम पेज आ गया आपके सामने। खंड ग पार्ट सी स्मृति चित्रण बीस नंबर का, दो भाग हैं क ख, दोनों में दोनों ही भागों के चित्र बनाना अनिवार्य है, दोनों भागों के चित्र बनाना अनिवार्य है। निम्नलिखित में से किसी एक का स्मृति, देखिए निम्नलिखित में से किसी एक का स्मृति चित्रण पेंसिल के माध्यम से बनाए चित्र की माप पंद्रह सेमी से कम न हो, एक का ही बनाना रेख, और नंबर कैसे मिलेंगे, रेखा सौष्ठव पर छ चार नंबर, आकृति की अनुरूपता छः नंबर। अब देखिए इसमें से एक ही बनाना है, पत्तियों सहित आम, केला, बैगन, पपीता, तीन चारों में से एक ही बनाना है, लिखा ना निम्नलिखित में से किसी एक का स्मृति चित्रण पेंसिल द्वारा। अब अगला देखिए ख, यहाँ भी एक ही बनाना है, निम्नलिखित में से किसी एक का स्मृति चित्रण पेंसिल द्वारा खींचिए कीजिए। और वही बात है कि रेखा सौष्ठव चार नंबर, आकृति की अनुरूपता यानी कैसी रेखा बनाना है उसकी आकृति सही है कि नहीं, खुला छाता, बाल्टी तथा मग, पुस्तक रखी कलम, पुस्तक पर रखी कलम, टेबल लैम्प, और इसमें से एक ही बनाना है, ठीक है। और यही बात अंग्रेजी में लिख दी गई है, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। नमस्कार।